मैनेजमेंट इसमें क्या कर सकते हैं? मैनेजमेंट जाए अव्यस बात यह है कि थाइरोइड थाइरॉकसिन कम बना रहा है तो हम टेस्ट कराते हैं, टेस्ट से हमें यह अंदाज़ा होता है कि पेशेंट को माइल्ड डिजीज है, मौडरेट है या सवीर है तो उसकी कैटेगरी के एकॉर्डिंगली पेशेंट को हम थाइरोकसिन देते हैं थाइरोकसिन की टैबलेट होती है और वो सुबो निहार मूँ नाशते से एक घंटा पहले दी जाती है तो वो हम patient की dose जो है उसकी disease severity के accordingly adjust करके उसके weight के accordingly adjust करके उसको देते हैं और फिर हम उसको follow करते है thyroid के test के साथ, blood test के साथ, कम से कम 6 हफते के बाद वो repeat कराया जाता है, 6-8 हफते के बाद देखने के लिए कि जितनी dose हमने दी है, आया वो patient के लिए sufficient है, उसका test कितना normal हुआ है और मजीद बढ़ाने की या कम करने की जरूरत तो नहीं है, तो आपको अगर ऐसा कोई मसला है, पहली बात तो यह है कि आप at the earliest अपने doctor से रापता करें और उसके बाद treatment होने के बाद गायब ना हो जाए, अपने doctor के साथ हर दो महीने बाद रापते में रहें, अपने test करवाते रहें, follow up कराते रहें और जब तक आपका thyroid normal नहीं हो जाता, आपका thyroid का blood का test normal नहीं हो जाता, आप अपने doctor के साथ in touch रहें और यह नहीं कि जब नॉर्मल हो जाए तो उसके बाद आप राप्ता ना गरी वक्तन फवक्तन तीन से चार महीने चे महीने के बाद आप अपने थाइरोइट का टेस्ट करवा के उस पे नज़र रखें अपने डॉक्टर के साथ इंटच रहें